नमस्कार दोस्तों, जैसा कि हिंदी ग्रामर में हम पढ़ते चले आ रहे थे और आज हम वाक्यों के बारे में जानेंगे। वाक्य किसे कहते हैं, वाक्य किस प्रकार से बनते हैं, वाक्य के भेद कितने होते हैं, वाक्यों का रूपांतरण किस किस प्रकार से किया जाता है। तो मनुष्य सामाजिक प्राणी है, वह समाज में रहकर अपने मन के भाव दूसरों को बताना चाहता है तथा उनके विचारों को सुनना चाहता है, जानना चाहता है। इसके लिए वह भाषा का सहारा लेता है और यह भाषा उसके मुँह से शब्दों या वाक्यों के माध्यम से व्यक्त होती है। व्यक्त होना मतलब बोली जाती है, बताई जाती है। तो वही क्या है, वाक्य कहलाता है। शब्दों की रचना वर्णों के सार्थक मेल से होती है, जैसे का, है ना, मा और ला। तो इन तीनों वर्णों को अगर मिलाया जाए तो एक शब्द बनेगा कमल। इन्हीं सार्थक शब्दों के सार्थक, सार्थक का मतलब होता है अर्थ सहित, स सा मीन्स होता है सहित और अर्थ मीन्स होता है उसका अर्थ, मतलब ऐसा शब्द जिसका के अर्थ समझ में आए, जिसके के मायने समझ में आए। जैसे मान लो यह शब्द है कमल, है ना, अगर हम इसको लमक उल्टा सीधा लिख देंगे या आ, ऐसे लिख देंगे मकल, इधर उधर इन शब्दों को जोड़ देंगे तो उनका कोई भी अर्थ नहीं रह जाएगा। इसीलिए इसको कहते हैं सार्थक। और सार्थक और निरर्थक जो वाक्य होते हैं ना, सार्थक मतलब अर्थ सहित या अच्छे शब्द या जिनका कि कोई अर्थ हो ऐसे शब्द, निरर्थक मतलब बिना अर्थ वाले जिनका कि कोई अर्थ नहीं निकले। तो इन्हीं सार्थक शब्दों के सार्थक एवं व्यवस्थित मेल से वाक्य बनते हैं। क्या बनते हैं? वाक्य। जैसे राम पार्क में खेलता है, अब यह एक वाक्य हो गया, जबकि यह एक कैसा वाक्य है? सार्थक। अगर इसी को, इसी वाक्य को लिख दिया जाए कि राम खेलता है पार्क में, तो यह एक सार्थक वाक्य नहीं बनेगा। शब्द तो हैं इसमें, लेकिन सार्थक वाक्य वह नहीं कहलाएगा।
वाक्य भाषा की सबसे छोटी इकाई है भाषा, जो कि हम बोलते हैं। तो छोटे छोटे शब्दों से मिलकर के वाक्य बनते हैं। और वैसे अगर भाषा की सबसे छोटी इकाई जो होती है वह क्या होती है? ध्वनि या वर्ण या शब्द जिसको कहते हैं। लेकिन भाषा की अगर बात करें तो सबसे छोटी इकाई एक तरह से वाक्य कहलाती है, क्यों वाक्यों के माध्यम से ही हम कुछ बोल पाते हैं, कह पाते हैं, जिसका कि दूसरे को अर्थ समझ में आ जाए। जिनके द्वारा लिखने या बोलने वाले के मन का आशय समझ में आ जाता है। इस तरह हम कह सकते हैं कि मनुष्य के विचारों को व्यक्त करने वाला शब्द समूह जो व्यवस्थित हो तथा पूर्ण आशय प्रकट कर सके वाक्य कहलाता है। आई होप आपको यहाँ तक समझ में आया होगा। अगर फिर भी समझ में नहीं आया तो वीडियो को रिपीट करके आप देख सकते हैं। नेक्स्ट है वाक्य के गुण। देखो गुण, गुण अवगुण दो होते हैं, चाहे मनुष्य हो चाहे कोई भी व्यक्ति हो। कि मनुष्य में निम्नलिखित वाक्यों का जरूर सॉरी वाक्य में निम्नलिखित बातों का होना जरूरी है। जैसे एक तो सार्थकता और दूसरी है योग्यता। सबसे पहले बात करेंगे सार्थकता की। तो वाक्य रचना के लिए ज़रूरी है कि उसमें प्रयुक्त सभी पद सार्थक हों। अब पद किसे कहते हैं? मतलब शब्द जो होता है उसी को क्या कहते हैं? पद। तो सभी शब्द या पद सार्थक हों। सार्थक मतलब जिनका कि कोई उचित अर्थ निकलता हो। जैसे राम एक शब्द हो गया या पद हो गया, वहीं पार्क में तो पार्क अलग हो गया है ना, शब्द हो गया। मैं खेलता है, खेलता है। तो इन सभी शब्दों से मिलकर के या सभी पदों से मिलकर के एक क्या बना? सार्थक वाक्य, या सार्थक पदों से मिलकर के एक वाक्य बना कह सकते हैं। और जिसमें कि क्या है? सार्थकता है। अर्थात यह हमें कोई उचित सार्थक अर्थ बताता है। जैसे राम पार्क में खेलता है, तो इस प्रकार से हमने देखा या सुना तो क्या है, हमें समझ में आया कि राम जो है वह पार्क में खेल रहा है। मैं घर जाकर खाना खाऊंगा, तो इससे समझ में आ रहा है कि मुझे घर जाना है और खाना भी खाना है। अब मैं इसी को अगर निरर्थक बनाना चाहूँ तो क्या करेंगे कि मैं घर खाना जाकर खाऊंगा, इस प्रकार से उल्टे शब्द, उल्टे अगर शब्दों लिख दिए जाएं या बोल दिए जाएं तो वहाँ पर उसकी सार्थकता क्या हो जाती है, ख़त्म हो जाती है। मतलब कहने का ये है। दूसरी बात है योग्यता। इसका मतलब है क्षमता, एफिशिएंसी जिसको बोलते हैं। और इसका अर्थ यह है कि शब्दों में सार्थक होने के साथ साथ प्रसंग के अनुसार अर्थ देने की भी क्षमता होनी चाहिए। जैसे पवन पानी खाता है तो यह क्या है, इसकी क्षमता नहीं है। तो आंसर क्या होगा, पवन खाना खाता है ना कि पानी। भाई अगर इसमें योग्यता नहीं है कि पवन पानी, क्या पानी को खा सकते हैं क्या, नहीं। जबकि दूसरा वाक्य है श्याम खाना पीता है, तो क्या इसकी योग्यता है कि वह खाना खाने को पी जाएगा? तो श्याम की यह योग्यता नहीं है कि वह खाने को अगर पी जाए। तो यहाँ बात करें पानी की तो यह वाक्य सही है। तो इस प्रकार के वाक्यों में उसकी योग्यता अर्थात क्षमता भी दिखाई देनी चाहिए, तभी वह वाक्य कैसा कहलाएगा, सार्थक। नेक्स्ट अगर बात करें आकांक्षा, सबसे पहले सार्थकता हो गई। दूसरी जो वाक्य के गुण हैं, सबसे पहला सार्थकता, दूसरा योग्यता, है ना। तीसरी है आकांक्षा। इसका अर्थ है इच्छा। इसका आशय यह है कि वाक्य अपने आप में पूरा होना चाहिए, उसमें कोई भी शब्द कम नहीं होना चाहिए, जिसके कारण वाक्य में अधूरापन लगे। अर्थात आपकी इच्छा है कि हम कह दें खा रहे, तो आपकी इच्छा होगी कि क्या खा रहे, कौन खा रहे, कैसे खा रहे, कहाँ खा रहे। तो यहाँ वाक्य अगर पूर्ण करें तो लड़के खाना खा रहे हैं। अब यहाँ इतना ही कह दिया जाए कि लड़के खाना है, भाई लड़कों को कौन खाता है। सैनिक लड़ रहे हैं, है ना, तो सैनिक लड़ हैं, इस प्रकार से कह दिया जाए तो जब वाक्य में अधूरापन महसूस हो किसी भी पद या शब्द की वजह से, तो वह आकांक्षा, इच्छा वाक्य का, वाक्य के गुण में रह जाती है। चौथे नंबर पर आता है आपका पदक्रम। पदक्रम या शब्द क्रम भी बोल सकते हैं, सीक्वेंस, है ना। तो वाक्य का सही अर्थ जानने के लिए शब्दों का उचित पदक्रम में होना जरूरी है। पदक्रम के अभाव में वाक्य का सही अर्थ नहीं निकलता। जैसे देखिए, जैसे सारे देश के नागरिक कर्तव्यनिष्ठ हैं, तो यहाँ पर देश के सारे नागरिक कर्तव्यनिष्ठ हैं, इस प्रकार से वाक्य होना चाहिए। गाय का ताकतवर दूध होता है, जबकि गाय का दूध ताकतवर होता है। इस प्रकार से जो वाक्यों का सीक्वेंस है, क्रम है, वह नजर आना चाहिए। पांचवा गुण होता है अन्वय। अन्वय का अर्थ होता है मेल। वाक्य में कर्ता, वचन, लिंग, कारक आदि में होना जरूरी है और इसके बिना वाक्य का पूर्ण अर्थ नहीं निकलता। जैसे मेल, मेल अर्थात जैसे मेरे देश में अनेक नदियां बहता है। अब यहाँ पर नदियां एक क्या है, अगर लिंग के हिसाब से देखें तो नदियां शब्द क्या है, स्त्रीलिंग। तो स्त्रीलिंग में उसी के अनुसार क्या है, जो क्रिया है वह भी आनी चाहिए। तो मेरे देश में अनेक नदियां बहती हैं, इस प्रकार से वाक्य का मेल जो है वह होना अत्यंत आवश्यक है। अन्वय का मतलब मेल। चूहे किताबें कुतर गईं, तो चूहे, चूहे जो शब्द है वह बहुवचन है। क्या है, बहुवचन। किताबें भी बहुवचन है और कुतर गए न कि गई, तो यहाँ पर एक लिंग संबंधी जो विकार है वह दिया गया है। तो कुतर गई नहीं, कुतर गए, क्योंकि एक नहीं बहुत सारे यहाँ पर वचन, लिंग आदि से संबंधित विकार आपको दिखाई दिया होगा। नेक्स्ट है वाक्य के अंग। आई होप ये पांचों गुण वाक्य के आपको समझ में आए होंगे। अगर फिर भी नहीं आए तो आप क्या है, वीडियो को रिपीट करके देखें, ठीक है। नेक्स्ट है वाक्य के अंग। देखो यहाँ पर सबसे ज़्यादा एग्जाम में क्वेश्चन यहीं से बनते हैं कि वाक्य के दो अंग होते हैं, एक उद्देश्य और एक विधेय। अब देखो उद्देश्य क्या होता है और विधेय क्या होता है। उद्देश्य वाक्य का, वाक्य का वह अंग जिसके विषय में कुछ कहा जाए। मान लो वाक्य है राम सो रहा है, अब जिसके विषय में या जिसका कौन है, किसके विषय में कहा जा रहा है, राम के विषय में। भाई जिसके विषय में कुछ कहा जाए, मान लो कुछ भी कहा जा रहा है, लेकिन यहाँ पर आप देख लेना कि किसके विषय में कहा जा रहा है। प्रश्न बना के देख लो आप, तो वही क्या होगा, उद्देश्य होगा कि किसके विषय में। ये प्रश्न बना के देख लो कि राम के विषय में, तो राम यहाँ पर क्या हुआ, उद्देश्य, उसे ही क्या कहते हैं, उद्देश्य। जैसे राजू खाना खा रहा है, अब किसके बारे में खा, खाने के कहा जा रहा है, तो राजू के विषय में, तो राजू यहाँ पर क्या हुआ, उद्देश्य। किसान फलों के पेड़ भी लगाते हैं, भाई किसके बारे में कहा जा रहा है, किसानों के बारे में, तो किसान क्या हुआ, उद्देश्य। वहीं जवान रक्षा करते हैं, तो किसके विषय में कहा जा रहा है रक्षा करने की बात, तो जवानों के विषय में। तो यहाँ पर उद्देश्य आपको भली भांति समझ में आया होगा। प्रश्न आपसे इस प्रकार से पूछा जाता है कि मान लो जवान देश की रक्षा करते हैं, अब यहाँ पर आपको एक वाक्य दे दिया और पूछ लिया कि इस वाक्य में कौन सा उद्देश्य है और कौन सा विधेय है। तब आप क्या करेंगे कि जिसके विषय में कुछ कहा जाए तो उसे तो क्या करेंगे, उद्देश्य टिक करेंगे। अब इस जैसे जवान देश की रक्षा करते हैं, जवानों के बारे में कहा जा रहा है, ये तो हो गया उद्देश्य। क्या हो गया, उद्देश्य। अब जवानों के बारे में क्या कहा जा रहा है कि देश की रक्षा करते हैं, तो यही क्या हो गया आपका विधेय। देखो विधेय, वाक्य में उद्देश्य के बारे में जो कुछ कहा जाए उसे विधेय कहते हैं। जैसे करण खेल रहा है, अब यहाँ पर करण तो क्या है, उद्देश्य है। अब करण के विषय में जो भी कुछ कहा गया कि वह कर क्या रहा है, खेल रहा है, तो यही क्या होता है, विधेय। क्लियर। दूसरा है चित्रकार चित्र बनाता है। अब वह चित्र बनाने का कार्य तो चित्रकार कर रहा है जो कि उद्देश्य है, लेकिन क्या कर रहा है कि चित्र बना रहा है, तो ये विधेय हो गया। वहीं चित्रा गीत गा रही है, मैं गीत गा रही है, ये जो अंडरलाइन किया हुआ शब्द है, पद है, वही क्या है, विधेय है। मतलब उद्देश्य के विषय में जो कुछ कहा जाए वही क्या है, विधेय। इन वाक्यों में क्या है, हमने जाना कि विधेय क्या है। वाक्य के भेद के बारे में अगर बात करें तो यहाँ से भी आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि रचना के आधार पर वाक्य कितने प्रकार के होते हैं, कौन-कौन से होते हैं, अर्थ के आधार पर वाक्य कौन-कौन से प्रकार हैं। तो यहाँ पर आप जानेंगे सबसे पहले रचना के आधार पर वाक्य।
नंबर एक है सरल वाक्य। रचना या बनावट के आधार पर वाक्य के कितने भेद? तीन भेद। रचना कह लो या बनावट कह लो, मतलब इनकी बनावट किस प्रकार से हुई, इनकी रचना किस प्रकार से हुई। तो सबसे पहले सरल वाक्य, दूसरा होता है संयुक्त वाक्य और तीसरा होता है मिश्र वाक्य। और सबसे ज़्यादा एग्जाम में जब eleven twelfth, tenth, eleven twelfth या विभिन्न गवर्नमेंट एग्जाम तक में यहीं से क्वेश्चन बनते हैं, सरल, संयुक्त और मिश्र वाक्य से। एक या दो नंबर यहाँ से आपके पक्के होते ही होते। सरल वाक्य किसे कहते हैं कि जिन वाक्यों में एक उद्देश्य और एक विधेय, अब उद्देश्य भी जान लिया आपने और विधेय भी जाना, उद्देश्य भी जाना और विधेय भी जाना, तो जिनमें एक उद्देश्य हो और एक विधेय हो वही क्या होगा? सरल वाक्य। जैसे वर्षा हो रही है तो क्या हो रही है? वर्षा। मोहन पतंग उड़ा रहा है, मतलब सीधा सीधा अर्थ समझ में आ रहा हो तो वही क्या है? सरल वाक्य है। बच्चे मैदान में खेल रहे हैं, रविवार को हम भी पढ़ेंगे, हम रविवार को भी हम पढ़ेंगे। वह फलों के लिए बाजार गया, राम खाना खाकर सो गया। तो यहाँ पर उद्देश्य और विधेय का होना अनिवार्य है, ये जाने सरल वाक्य में। जिसमें उद्देश्य और विधेय नहीं हुआ तो वह सरल वाक्य नहीं होगा। क्लियर। दूसरा संयुक्त वाक्य। जिन वाक्यों में दो या दो से अधिक स्वतंत्र उपवाक्य किसी समुच्चय बोधक अव्यय से जुड़े होते हैं उन्हें संयुक्त वाक्य कहते हैं। अब देखो, दो या दो से अधिक स्वतंत्र, स्वतंत्र मतलब फ्री है ना, फ्री हो। अब क्या उपवाक्य, उपवाक्य का मतलब क्या होता है? जैसे ये और शब्द लगा इसके बीच में, अब एक वाक्य तो इधर हो गया और एक इधर हो गया, है ना। तो और ने क्या कर दिया, इसको दो भागों में तोड़ दिया, इसके टुकड़े कर दिए। पहला भाग ये बना दिया, दूसरा ये बना दिया, दूसरा ये बना दिया, ठीक है। तो वही तो क्या कहलाते हैं? उपवाक्य। अब वो समुच्चय बोधक जो शब्द होता है वह क्या होता है? समुच्चय बोधक अव्यय जिसको बोलते हैं, कि वही होता है जिसने इस वाक्य को दो भागों में तोड़ा। अब कौन सा हुआ? और शब्द। तो यही और शब्द जो होता है वह होता है समुच्चय बोधक अव्यय। क्या होता है? समुच्चय बोधक अव्यय।
अब देखो यहाँ पर बीच बीच में जो अंडरलाइन किए हुए शब्द हैं वही समुच्चय बोधक अव्यय हैं। जैसे और, दूसरे वाक्य में और, तीसरे में या, चौथे में इसलिए, तो, अतः। तो इस प्रकार से क्या है, संयुक्त वाक्य में समुच्चय बोधक अव्ययों को जाना आपने। उपवाक्य क्या होते हैं कि जो समुच्चय बोधक शब्द जो होता है वह वाक्य को दो टुकड़ों में बांट देता है, छोटे छोटे टुकड़े, इसलिए कहा जाता है वाक्य को उपवाक्य में। ठीक है, वाक्य उपवाक्य, उप उप मतलब एक तरह से प्रमुख, है ना। तो अब देखो संयुक्त वाक्य कहते कैसे हैं कि माँ बाजार गई और सब्जियां लेकर आई। अब यहाँ पर आपने देखा कि समुच्चय बोधक अव्यय भी लगा हुआ है बीच में, दो उपवाक्यों में यह वाक्य जो है बटा हुआ है। संयुक्त, संयुक्त का मतलब होता है मिला जुला रूप, संयुक्त का मतलब मिला जुला वाक्य कह सकते हैं। ठीक है, अब मिला जुला कैसे हुआ भाई, दो तो मिल रहे होंगे तभी तो वह संयुक्त होगा। संयुक्त होता है मान लो वन प्लस वन बराबर टू, मतलब एक ये मिला एक ये मिला, अभी तो दो हुए। इसी प्रकार से एक उपवाक्य इधर मिला और जो है समुच्चय बोधक अव्यय बनाया और सब्जियां लेकर आई, दूसरा उपवाक्य मिला, तो जाके बना संयुक्त वाक्य। आप खाना खाएं और आराम करें, यहाँ पर और शब्द क्या है, समुच्चय बोधक अव्यय। आप चाय पिएंगे या कॉफ़ी। राम बीमार है इसलिए स्कूल नहीं आया। विद्यार्थी परिश्रमी होता है तो अवश्य सफल होता है। सोमवार को हड़ताल है अतः बाजार बंद रहेगा। इस प्रकार से संयुक्त वाक्य की पहचान होती है। आई होप आपको क्लियर हुआ होगा। नेक्स्ट और भी देखें तो दो उपवाक्यों के बीच समानाधिकरण संबंध होता है। मतलब एक वाक्य ये रहा, यहाँ अव्यय लगा, क्या लगा, अव्यय, और फिर दूसरा उपवाक्य, तो इन दोनों के बीच में समान अधिकार होता है। समान अधिकरण संबंध मतलब होता है कि इन दोनों में कुछ ना कुछ संबंध अवश्य होता है। संयुक्त वाक्य में दो या अधिक मुख्य या स्वतंत्र उपवाक्य होते हैं। जो संयुक्त वाक्य होता है, मान लो दो या अधिक हो सकते हैं, जैसे एक ये रहा, एक ये रहा, फिर तीसरा और भी जोड़ सकता है। क्या तीसरा और भी जोड़ सकता है। उपवाक्य होते हुए भी उनमें पूर्ण अर्थ का बोध होता है। मान लो ये टुकड़ों में बटे हुए हैं, टुकड़ों में बटे हुए होने के बाद भी मान लो ये टुकड़े में बट गया, कौन सा ऊपर वाला वाक्य अगर देखें तो जैसे सोमवार को हड़ताल है अतः बाजार बंद रहेगा, तो सोमवार को हड़ताल है, यहाँ पर इसने पूर्ण अर्थ बता दिया। बोध, बोध मतलब हमें जानकारी दे दी, हमें ज्ञान करा दिया कि सोमवार को हड़ताल है। तो फिर ऑब्वियसली क्या होगा कि बाजार तो बंद रहेगा ही, हड़ताल है तो। तो पहला उपवाक्य जो है इसी ने हमें बता दिया, पूर्ण अर्थ का बोध करा दिया। नेक्स्ट पॉइंट जो है कि मुख्य उपवाक्य, मुख्य उपवाक्य अपने पूर्ण अर्थ की अभिव्यक्ति के लिए किसी दूसरे उपवाक्य पर आश्रित नहीं रहते। जो पूर्ण मुख्य उपवाक्य होता है अपने पूर्ण अर्थ की अभिव्यक्ति के लिए किसी दूसरे उपवाक्य पर आश्रित नहीं रहते। मान लो कि ये वाला जो उपवाक्य है और ये वाला उपवाक्य है, तो दोनों अलग-अलग हैं, संयुक्त मतलब मिले जुले हैं, आपस में इनमें संबंध भी है, लेकिन हम अगर एक वाक्य को ही जान जाएं, उपवाक्य को जान जाएं, तो हमें पता चल जाएगी कि सिचुएशन क्या है। तो यह एक दूसरे पर आश्रित नहीं है, यह अपने आप में अलग है और यह अपने आप में अलग है। बाजार बंद रहेगा और सोमवार को हड़ताल है, ये दोनों उपवाक्य क्या हैं, अलग-अलग हैं। तीसरा जो होता है मिश्र वाक्य, कि जिस वाक्य, मिश्र वाक्य क्या होता है कि जिस वाक्य में एक मुख्य उपवाक्य हो और अन्य उपवाक्य उस पर आश्रित हो। देखो इसमें आश्रित रहता है, जबकि संयुक्त में वह आश्रित नहीं रहता, दोनों में अंतर है। तो जिसमें आश्रित रहता है उसे ही कहते हैं मिश्र। मिश्र मतलब मिला जुला। अब उस उपवाक्य में ऐसे ऐसे शब्द आएंगे कि जैसे जैसा तैसा, जो, वह, जब, तब, क्योंकि आदि व्यधिकरण योजक होते हैं। योजक मतलब जोड़ने वाले, व्यधिकरण। जैसे ही शाम हुई बिजली चली गई। तो देखो ये दोनों एक दूसरे के ऊपर आश्रित हैं। जैसे ही शाम हुई और बिजली चली गई। जब नई कक्षा में दाखिला होगा तब हम पढ़ेंगे। भाई मान लो आठवीं से नौवीं में आए, नौवीं से दसवीं में आए, तो नई कक्षा में दाखिला होगा तब हम पढ़ेंगे। भाई जब दाखिला ही नहीं होगा तब हम पढ़ेंगे कैसे? मतलब एडमिशन नहीं होगा। दाखिला मतलब ये उर्दू भाषा का शब्द है दाखिला, दाखिला मतलब एडमिशन। तो यहाँ पर देखो मैं कहना चाह रहा हूँ कि एक दूसरे के ऊपर जो वाक्य हैं वे क्या हैं, आश्रित हैं। मतलब एक वाक्य अगर, एक काम अगर पूरा नहीं हुआ तो दूसरा जो उपवाक्य है वह निरर्थक हो जाएगा। जब राम आया तो श्याम चला गया। मान लो कोई दुकान पे बैठा है, है ना, राम आया तो वह दुकान से उठ करके श्याम चला गया, तो बारी बारी से आ जा रहे हैं। तो भाई जब राम आएगा तभी तो श्याम जाएगा। मेरा मतलब है कि ये मिश्र वाक्य जो होते हैं ये एक दूसरे के ऊपर आश्रित उपवाक्य हैं। उस लड़के को बुलाए जिसने जिसने काले जूते पहने हैं, और जब आंधी आई तो धूल उड़ने लगी। और थोड़ा सा जाने कि उपयुक्त वाक्यों में आश्रित और मुख्य उपवाक्य इस प्रकार हैं। जैसे बिजली चली गई, ये मुख्य उपवाक्य हो गया। अब जैसे जो है वह योजक शब्द लगाया। अब इसके ऊपर आश्रित कौन सा, कि शाम हुई। जैसे ही शाम हुई तो बिजली चली गई। भाई मुख्य हो गया बाद वाला, है ना, और आश्रित हो गया पहले वाला। जैसे ही शाम हुई तो बिजली चली गई। जब नई कक्षा में दाखिला होगा तो हम पढ़ेंगे। योजक शब्द तो पहला वाला जो था वह था आश्रित। अब किसके ऊपर, मुख्य उपवाक्य के ऊपर। जैसे हम पढ़ेंगे, मुख्य था, मुख्य तो क्या हमारा पढ़ना था, लेकिन पढ़ेंगे कब, तो ये आश्रित है कि जब हम नई कक्षा में दाखिला लेंगे तब। जब राम आया तो श्याम चला गया। I hope आप समझ रहे होंगे। धूल उड़ने लगी, ये क्या है, मुख्य उपवाक्य है। इसमें जब और तो जो है योजक शब्द लगाए दो। आंधी आई, ये आश्रित है कि जब आंधी आई तो धूल उड़ने लगी, आश्रित आंधी है। भाई मेन क्या, धूल उड़ना, आंधी नहीं आती तो धूल कहाँ से उड़ती। I hope आप समझ रहे होंगे। वीडियो ज़्यादा बड़ी हो जाएगी इसलिए आज यहीं तक।
इसको कंप्लीट करते हैं। और कल क्या है, आपको इनके भी भेद बताए जाएंगे, ठीक है। मिश्रित वाक्य में आश्रित उपवाक्यों के भेद, मतलब इनमें भी क्या-क्या होता है, अंदर थोड़ा गहराई से हम समझने की कोशिश करेंगे। तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।